स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो से स्टार्ट हो रहा है Hindi grammar for class tenth and twelfth, दोनों क्लास के लिए है। इसके अलावा भी अगर आप किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी ग्रामर के अंतर्गत संज्ञा को कंप्लीट समझने वाले हैं। ट्रिक बताया जाएगा, एकदम ज़बरदस्त ट्रिक संज्ञा के अलग अलग प्रकार को याद रखने का, ठीक है ना। हर एक टाइप को हम लोग डीपली समझेंगे, किस किस तरह से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं वो भी आप लोगों को बताया जाएगा। मतलब कंप्लीट आप लोगों को जानकारी मिलने वाली है इस टॉपिक के बारे में, ठीक है ना। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जितने भी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट हैं सभी तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। इसके अलावा मतलब आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं दबा कर शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। And most important thing, video को स्टार्टिंग में ही लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, संज्ञा को समझते हैं। संज्ञा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है नाउन, आप लोग पढ़े होंगे ज़रूर। Noun is the name of person, place और थिंग। किसी भी व्यक्ति, स्थान, जगह या फिर किसी भी चीज़ का नाम संज्ञा कहलाता है। वही बच्चों वाली बचपन में जो हम लोग पढ़ते थे डिफिनेशन, वही चीज़ है यहाँ पर भी। मतलब कि संज्ञा किसे कहते हैं? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या फिर भाव का नाम क्या कहलाता है? संज्ञा कहलाता है। ये डिफिनेशन, परिभाषा हो गया। समझने के लिए सिर्फ इतना समझ लीजिए कि किसी भी चीज़ का नाम क्या होगा? संज्ञा। संज्ञा मीन्स नाम। अब वो किसी भी चीज़ का नाम क्यों ना हो, चाहे वो इंसान का नाम हो यानी कि व्यक्ति का नाम हो, रोहन, मोहन, सोहन, ठीक है, लड़की का नाम हो जैसे कि पूनम, चंपा, चमेली, ठीक है, प्रीति, जो भी हो, ठीक है, मतलब व्यक्ति का नाम या फिर किसी भी वस्तु का नाम, कोई भी वस्तु, मार्कर हो गया, किताब हो गया, घड़ी हो गया, कैमरा हो गया, फ़ैन हो गया, किसी भी वस्तु का नाम या फिर किसी भी स्थान यानी कि जगह का नाम, पटना हो गया, दिल्ली हो गया, बॉम्बे हो गया, कोई भी जगह का नाम, नदी का नाम या फिर भाव का नाम, भाव जिसे हम सिर्फ अनुभव कर सकते हैं जैसे कि लंबाई, चौड़ाई, मिठास, चतुराई वगैरह वगैरह, ठीक है। मतलब कि किसी भी चीज़ का नाम क्यों ना हो जिसे आप देख सकते हैं, जिन चीज़ों को आप लोग देख सकते हैं उसका भी नाम और जिन चीज़ों को आप नहीं भी देख सकते हैं उसका भी नाम, सभी चीज़ का नाम क्या कहलाता है? संज्ञा कहलाता है। मेरा नाम आप लोग जानते होंगे, मेरा भी नाम क्या कहलाएगा? संज्ञा कहलाएगा, ठीक है। इस चैनल का नाम भी क्या कहलाएगा? संज्ञा कहलाएगा। आपका भी नाम संज्ञा कहलाएगा। किसी भी चीज़ का नाम संज्ञा, संज्ञा इज इक्वल टू नाम, याद रखना है, ठीक है। अब संज्ञा को जो है ना पांच भागों में बांटा गया है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि संज्ञा के पांच प्रकार है, पांच भेद है।
ठीक है, पांच प्रकार। पहला है Vyaktivachak Sangya, दूसरा है Jativachak Sangya, तीसरा है Bhavvachak Sangya, चौथा है Dravyavaachak Sangya और पांचवा है Samoohavachak Sangya. एक एक करके हम लोग समझेंगे और क्वेश्चन पूछने का तरीका वही रहता है कि निम्नलिखित में से कौन Vyaktivachak Sangya है, नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, आप लोगों को बताना होगा, या फिर निम्नलिखित में से कौन Jativachak Sangya है, या फिर Bhavvachak Sangya का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन है, या फिर कोई भी एक शब्द उठा लेगा और कहेगा कि बताइए ये शब्द जो है ना संज्ञा का कौन सा प्रकार है, और नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग संज्ञा के चलिए हर एक प्रकार को, ये पांचों प्रकार को समझ लेते हैं। उसके बाद से मैं आप लोगों को ये पांचों प्रकारों को पहचानने का ट्रिक बताऊंगी, एकदम ज़बरदस्त ट्रिक, आसानी से पहचान सकते हैं कि कोई भी शब्द संज्ञा का कौन सा प्रकार है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला प्रकार है Vyaktivachak Sangya और दूसरा है Jativachak Sangya. इन दोनों को हम लोग एक साथ समझेंगे क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है। Jativachak Sangya नाम में ही है जाति, यानी कि वह एक साधारण नाम जिससे पूरी जाति का बोध हो, उसे कहते हैं हम लोग Jativachak Sangya. जैसे कि अगर मैं कहूँ कि बेचारे उस लड़के को बहुत पीटा गया, तो यहाँ पर लड़का एक ऐसा शब्द है ना जिससे हमें लड़का के पूरी जाति का बोध हो रहा है। It means लड़का में कोई एक पार्टिकुलर, कोई एक ख़ास लड़के का नाम नहीं ली मैं, मैं सिर्फ ये बोली कि बेचारे लड़के को बहुत पीटा गया, तो लड़का में तो कोई भी लड़का हो सकता है, मैं कोई एक ख़ास लड़के का नाम नहीं ली। लड़का बोलने की वजह से लड़के की पूरी जाति का बोध हो रहा है, लड़का एक साधारण नाम है। ठीक है, तो ये जो लड़का शब्द है ना, इससे पूरी जाति का बोध हो रहा है, इसको क्या कहेंगे, Jativachak Sangya. और अगर मैं लड़का नाम, लड़का ना बोलकर ये बोलूँ कि बेचारे मोहन को बहुत पीटा गया, तो अब यहाँ पर लड़का में एक ख़ास लड़के का नाम ले ली, मोहन, बेचारे मोहन को बहुत पीटा गया। ठीक है, तो मोहन ये लड़का में एक ख़ास नाम हो गया, एक स्पेशल नाम, एक विशेष नाम, तो इस नाम को क्या कहेंगे, Vyaktivachak Sangya. तो देखिए व्यक्तिवाचक खास नाम को कहते हैं, विशेष नाम को कहते हैं, एक स्पेशल, एक पार्टिकुलर नाम को कहते हैं। लेकिन Jativachak Sangya एक साधारण, एक नॉर्मल नाम को कहते हैं जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा हो। तो यहाँ पर मैं लिख दी हूँ लड़का, लड़का में तो कोई भी लड़का हो सकता है, लड़का की पूरी जाति आ सकती है, तो लड़का ये शब्द क्या कहलाएगा, Jativachak Sangya. लेकिन लड़का में एक ख़ास लड़का का नाम ले लिया गया मोहन, तो ये एक विशेष नाम है, एक ये ख़ास नाम है, तो इसको क्या कहेंगे, Vyaktivachak Sangya. ठीक है ना। उसी तरीके से मैं कहूँ लड़की, तो लड़की में तो कोई भी लड़की हो सकती है, लड़की कोई एक ख़ास लड़की का नाम नहीं ली मैं, तो लड़की शब्द हो जाएगा Jativachak Sangya. लेकिन अगर लड़की में एक ख़ास लड़की का नाम ले ली, जैसे कि प्रीति, तो प्रीति ये एक ख़ास नाम हो गया, एक विशेष नाम हो गया, तो वो हो जाएगा Vyaktivachak Sangya. उसी तरीके से अगर नदी, मैं कहूँ कि मैं नदी के किनारे खड़ी हूँ, ठीक है, तो नदी में तो कोई भी नदी हो सकती है, नदी की पूरी जाति आ जाएगी, यानी कि इससे जाति का बोध हो रहा है, नदी के पूरी जाति का बोध हो रहा है। नदी में गंगा नदी भी हो सकती है, ब्रह्मपुत्र नदी भी हो सकती है, यमुना नदी भी हो सकती है, कोई भी नदी हो सकती है, ठीक है। तो नदी ये जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन अगर गंगा नदी में बोली तो यहाँ पर एक ख़ास नदी का नाम ले ली, एक विशेष नदी का नाम ले ली, एक स्पेशल नदी का नाम ले ली गंगा, तो गंगा ये शब्द क्या कहलाएगा, Vyaktivachak Sangya. उसी तरीके से अगर मैं कहूँ कि हमारा देश महान है, तो हमारा देश महान है तो देश में तो कोई एक ख़ास देश का नाम नहीं ली, देश में तो कोई भी देश हो सकता है। मैं किसी के देश, किसी भी देश के बारे में कह सकती हूँ कि हमारा देश महान है। देश में पाकिस्तान भी आ सकता है, हिंदुस्तान भी आ सकता है, बांग्लादेश भी आ सकता है, अफ़गानिस्तान भी आ सकता है, कोई भी देश आ सकता है। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि हमारा भारत देश महान है, तो फिर यहाँ पर जो है ना भारत एक पार्टिकुलर, एक ख़ास देश का नाम ले ली मैं, अपना भारत, तो भारत क्या हो जाएगा, Vyaktivachak Sangya. I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि Vyaktivachak Sangya और Jativachak Sangya किसे कहते हैं और इन दोनों में क्या अंतर है। बस थोड़ा सा का अंतर है कि जातिवाचक एक नॉर्मल साधारण नाम को कहते हैं जिससे पूरी जाति, जिससे पूरी कैटेगरी का बोध हो, और व्यक्तिवाचक किसी ख़ास, किसी विशेष चीज़ का नाम, चाहे वो जगह का ही नाम क्यों ना हो, चाहे वो किसी इंसान ही का नाम क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी चीज़ का नाम क्यों ना हो, बस ख़ास होना चाहिए, ठीक है, उसको कहेंगे Vyaktivachak Sangya. आगे बढ़ते हैं, तीसरा जो टाइप है वो है Bhavvachak Sangya. भाववाचक नाम ही में है भाव, यानी कि भाव वैसा नाम जिसे हम लोग छू नहीं सकते हैं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं, उसको कहते हैं हम लोग Bhavvachak Sangya. जैसे कि अगर कहा जाए मित्रता, क्या हम लोग मित्रता को देख सकते हैं या फिर छू सकते हैं? नहीं। मित्र, दोस्त को तो देख सकते हैं, हाँ दो लोग हैं वो एक दूसरे के दोस्त हैं तो दोस्त को तो देख सकते हैं, लेकिन उन दोनों के बीच जो दोस्ती है, जो मित्रता है, उसको हम लोग नहीं देख सकते हैं, सिर्फ हम लोग अनुभव कर सकते हैं। मित्रता को अनुभव किया जा सकता है, ना तो छुआ जा सकता है और ना ही देखा जा सकता है, सिर्फ अनुभव कर सकते हैं। तो मित्रता क्या कहलाएगा, Bhavvachak Sangya. नाम में ही ये क्या है, भाव है, भाव, जिसे भाव का नाम, मतलब कि जिसे हम अनुभव कर सकें, फील कर सकें, उसको ना ही देख सकते हैं और ना ही छू सकते हैं। उसी तरीके से बुढ़ापा, क्या बुढ़ापा को हम लोग देख पाते हैं, क्या छू पाते हैं बुढ़ापा को? नहीं, सिर्फ महसूस कर सकते हैं कि हाँ बुढ़ापा आ गई है, ठीक है। उसी तरीके से धूप, धूप को भी हम लोग जो है ना महसूस कर सकते हैं, उसको छू नहीं सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से सुस्ती, सुस्ती को भी हम लोग महसूस करते हैं, क्या हम लोग सुस्ती को छूने जाएंगे तो छू सकते हैं? नहीं छू सकते हैं और ना ही देख सकते हैं, ओनली सिर्फ अनुभव कर सकते हैं, फील कर सकते हैं। उसी तरीके से है मिठास, मिठास को हम लोग ना देख सकते हैं ना छू सकते हैं, सिर्फ अनुभव कर सकते हैं कि हाँ ये चीज़ मीठा है, ठीक है। उसी तरीके से है पढ़ाई, पढ़ाई को भी हम ना देख सकते हैं और ना ही छू सकते हैं, सिर्फ अनुभव कर सकते हैं। तो ये सभी नाम, ये सभी शब्द क्या कहलाएंगे? ये भाववाचक संज्ञा कहलाएंगे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगला टाइप है चौथा प्रकार, द्रव्यवाचक संज्ञा। इसे आप लोग बचपन में याद किए होंगे, पढ़े होंगे आप लोग कि जिसको मापा तौला जा सके किंतु गिना ना जा सके उसे कहते हैं हम लोग द्रव्यवाचक संज्ञा। बचपन में आप लोग पढ़े होंगे, लेकिन अभी आप लोग बड़े हो गए, बच्चों वाला डिफिनेशन चलेगा नहीं, ठीक है। वैसे ये भी ठीक है कि जिसको मापा तौला जा सके किंतु गिना ना जा सके उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि पानी, पानी को हम लोग माप तौल सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते हैं। ऐसे हम लोग थोड़ा ना करते हैं कि एक पानी, दो पानी, तीन पानी, चार पानी, गिनते थोड़ा ना, इसको माप तौल सकते हैं, तो इसको क्या कहेंगे? द्रव्यवाचक संज्ञा। लेकिन यहाँ पर आप लोग थोड़ा स्टैंडर्ड लेवल डिफिनेशन सुनिए, क्योंकि आप लोग बड़े लेवल का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, अभी आप लोग बड़े हो गए हैं, बच्चों वाला डिफिनेशन नहीं चलेगा। देखिए यहाँ पर नाम ही में है द्रव्य, द्रव्यवाचक संज्ञा, नाम ही में क्या है? द्रव्य। इस द्रव्य का मतलब होता है, इस द्रव्य का मतलब होता है पदार्थ। देखिए एक होता है द्रव, इस द्रव का मतलब होता है लिक्विड, जैसे कि पानी, जल एक लिक्विड है, दूध एक लिक्विड यानी कि द्रव है। लेकिन यहाँ पर ये जो द्रव्य लिखा गया है ना, इस द्रव्य का मतलब होता है पदार्थ यानी कि मैटर। अब पदार्थ की कोई भी अवस्था क्यों ना हो, पदार्थ का ठोस अवस्था हो, जैसे कि ठोस अवस्था में क्या आ जाएगा? लोहा आ जाएगा, सोना आ जाएगा, चांदी आ जाएगा, पीतल आ जाएगा, तो ये सभी सॉलिड है यानी कि ठोस है, ठीक है। उसी तरीके से पदार्थ का द्रव अवस्था में कौन कौन आ जाएगा? लिक्विड स्टेट में दूध आ जाएगा, पानी यानी कि जल आ जाएगा, उसके बाद से तेल आ जाएगा, ये सभी लिक्विड है, ये पदार्थ की द्रव द्रव्य अवस्था में आते हैं। और उसी तरीके से पदार्थ का कोई भी गैसीय अवस्था ले लीजिए, मतलब कोई भी गैस का नाम, मतलब पदार्थ की कोई भी अवस्था का नाम, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या फिर गैस हो, उसको हम लोग क्या कहेंगे? द्रव्यवाचक संज्ञा, क्योंकि नाम ही में है द्रव्य, और द्रव्य का मतलब होता है पदार्थ। अब पदार्थ की कोई भी अवस्था क्यों ना हो, चाहे वो सॉलिड हो, सॉलिड में लोहा, सोना, चांदी, पीतल वगैरह वगैरह, और द्रव्य में कोई भी द्रव, कोई भी लिक्विड ले लीजिए, दूध हो गया, पानी हो गया, व्हाटएवर, जो भी आप लोग द्रव्य अवस्था में देखते हैं, ठीक है। उसी तरीके से गैसीय अवस्था में कोई भी गैस का नाम, ठीक है, यानी कि पदार्थ की कोई भी अवस्था है उसका नाम क्या कहलाएगा? द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाएगा। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, पांचवा जो प्रकार है, अच्छा यहाँ पर मैं एग्जाम्पल भी लिख दी हूँ द्रव्यवाचक संज्ञा का, पानी, सोना, दूध, चांदी, घी, पीतल, ये सब क्या है? ये सभी पदार्थ के अलग अलग स्टेट का नाम है। जैसे कि पानी क्या है? ये लिक्विड स्टेट है। उसी तरीके से सोना, ये सॉलिड यानी कि ठोस अवस्था में आता है सोना, दूध ये भी लिक्विड स्टेट में आता है, चांदी सॉलिड स्टेट में, ठीक है। तो ये सभी जो है ना पदार्थ के अलग अलग अवस्थाओं में आते हैं, तो इसको क्या कहेंगे हम लोग, द्रव्यवाचक संज्ञा, सिंपल। या फिर एक और ट्रिक है इसको पहचानने का, द्रव्यवाचक को पहचानने का एक और ट्रिक है कि इसका कितना भी भाग कर लीजिए इसका वही नाम रहता है, मतलब इसका नाम बदलता नहीं है। जैसे कि हम लोग इंसान हैं तो हम लोग के इंसान के अलग अलग अंगों का नाम है, जैसे कि ये हाथ है, पैर है, आँख है, नाक है, मुंह है, ठीक है। तो अलग अलग पार्ट, अलग अलग भाग का नाम है। उसी तरीके से वृक्ष यानी कि पेड़ है, तो पेड़ के अलग अलग भाग का नाम है, उसका पत्ती है, फल है, टहनी है, जड़ है, ठीक है, तना है, वगैरह वगैरह। मतलब कि अगर आप पेड़ को काटेंगे तो या उसका हर एक भाग का नाम होगा, ठीक है। ऐसा तो थोड़ा ना होगा कि आप पेड़ का फल लेकर आए और बोलेंगे कि ये लो पेड़ खा लो, नहीं होता है ना। पेड़ पेड़ पर का फल आप लोग लेकर आते हैं तो कहते हैं ये लो फल खा लो, यानी कि पेड़ जो वृक्ष है उसके अलग अलग भागों का नाम है, हम इंसान के शरीर के अलग अलग अंगों का नाम है। लेकिन यहाँ पर द्रव्य अवस्था में उसके अलग अलग अंगों का नाम, अलग अलग भागों का नाम नहीं होता है। जैसे कि अगर पानी है तो पानी को अगर एक लीटर पानी है तो वो भी पानी पानी ही है, दो लीटर लीजिए तो भी पानी पानी ही कहलाएगा। ऐसा थोड़ा है कि पाँच लीटर पानी ले लेंगे तो उसका नाम अलग हो जाएगा। मतलब पानी को आधा लीटर लीजिए, एक लीटर लीजिए, पाँच लीटर लीजिए, दस लीटर लीजिए, पचास लीटर लीजिए, वो पानी को पानी ही आप कहेंगे, इसका कोई दूसरा नाम नहीं होगा। उसी तरीके से सोना, सोना सौ ग्राम लीजिए, एक के जी लीजिए, दो के जी लीजिए, आप उसको सोना ही कहेंगे कि हमारे पास एक के जी सोना है, मतलब सोना, इसका कोई अलग नाम नहीं है, इसके अलग अलग भागों का कोई नाम नहीं, मतलब सोना का टुकड़ा टुकड़ा सोना ही कहलाएगा। सोना का चाहे एक के जी का टुकड़ा हो या फिर दो के जी का टुकड़ा हो, उसको सोना ही कहेंगे। पानी का एक के जी, एक लीटर अलग कर दिया जाए तो वो भी पानी ही कहलाएगा, जल ही कहलाएगा, उसके नाम में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। मतलब कि इसके भागों का कोई अलग नाम नहीं होता है। इसे क्या कहेंगे, द्रव्यवाचक संज्ञा। ये भी पहचाने का एक ट्रिक आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पांचवा जो प्रकार, जैसा कि मैं बताई, समूहवाचक संज्ञा। नाम, इसके नाम ही में है समूह, इसके नाम में भी समूह दिख रहा है, समूह यानी कि ग्रुप, जिस नाम से समूह का बोध हो, ग्रुप का बोध हो, उसे कहते हैं हम लोग समूहवाचक संज्ञा। जैसे कि भीड़, भीड़ से आप लोगों को पता चल गया होगा कि भीड़ एक आदमी से तो लगता नहीं है, भीड़ का मतलब क्या कि कुछ लोगों का समूह है, यानी कि कुछ लोगों के ग्रुप के वजह से भीड़ लगता है, ठीक है। यानी कि भीड़ जो है ना ये समूह को दर्शा रहा है, इससे ग्रुप, समूह का बोध हो रहा है, ठीक है ना। तो भीड़ क्या कहलाएगा, समूहवाचक संज्ञा। उसी तरीके से परिवार, परिवार एक आदमी से तो परिवार बनता नहीं है, परिवार में एक से ज़्यादा लोग रहते हैं, इससे भी क्या पता चल रहा है, परिवार से भी ग्रुप का पता चल रहा है, यानी कि एक से ज़्यादा चीज़ों का ग्रुप है, ठीक है। तो ग्रुप यानी कि समूह को क्या कहेंगे, सब जिस नाम से समूह का बोध है उसे समूहवाचक संज्ञा। तो परिवार, इससे समूह का बोध हो रहा है, इसको क्या कहेंगे, समूहवाचक संज्ञा। उसी तरीके से सेना, सेना आप लोग जानते हैं एक सिपाही से सेना थोड़ा ना बन जाएगा, सेना में कुछ लोग रहते हैं, ठीक है, एक ग्रुप होता है सेना का, तो सेना हो जाएगा समूहवाचक संज्ञा। उसी तरीके से गुच्छा, अब वो चाबी का गुच्छा हो, अंगूर का गुच्छा हो, गुच्छा का मतलब क्या कि एक से ज़्यादा चीज़ है, ठीक है, वो समूह में है, तो इसको क्या कहेंगे, इसको भी समूहवाचक संज्ञा। उसी तरीके से सभा है, दल है, गिरोह है। अब सभा बुलाना है तो सभा में एक आदमी थोड़ा ना बैठेगा, सभा का मतलब बहुत सारे लोग एक साथ बैठे हैं, यानी कि समूह का बोध कराता है, तो ये हो जाएगा समूहवाचक संज्ञा। ये पांचों टाइप आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखिए इन पांचों प्रकारों को कैसे पहचानेंगे, इसका ट्रिक मैं यहाँ पर ब्लू पेन ब्लू मार्कर से लिख दी हूँ। व्यक्तिवाचक संज्ञा में एक चीज़ आप लोग को याद रखना है, विशेष, या फिर यहाँ पर आप लोग खास लिख लीजिए, विशेष लिखिए या फिर खास लिखिए, बात एक ही है। मतलब व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी भी चीज़ का खास नाम यानी कि विशेष नाम, यही है ट्रिक, विशेष याद रखिएगा। व्यक्तिवाचक में आप लोगों को विशेष याद रखना है। अब वो विशेष नाम व्यक्ति का भी हो सकता है, जगह का भी हो सकता है, या फिर किसी नदी का भी हो सकता है, किसी भाव का नाम भी हो सकता है। एक विशेष नाम क्या कहलाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। उसी तरीके से जातिवाचक नाम ही में है जाति, जातिवाचक में नाम ही में क्या है, जाति, यानी कि इस, इसको पहचानने का क्या ट्रिक है, नाम ही में है जाति, यानी कि जिससे, जिस नाम से पूरी जाति का बोध हो उसे कहते हैं हम लोग जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। वो एक साधारण नाम हो और उससे पूरी जाति का बोध हो रहा हो, उसे क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा। और भाववाचक में आप लोगों को याद रखना है अनुभव, ये है ट्रिक अनुभव, यानी कि भाववाचक को पहचानने का क्या ट्रिक है, तो आप लोग बस इतना याद रखना है अनुभव, यानी कि जिसको सिर्फ अनुभव किया जा सके, फील किया जा सके, उसको ना तो देखा जा सकता है और ना ही छुआ जा सकता है, उसको क्या कहते हैं, भाववाचक संज्ञा। उसी तरीके से द्रव्यवाचक, नाम ही में मैं आप लोग को बताई ना, द्रव्य है, यानी कि द्रव्य पदार्थ की कोई भी अवस्था का नाम क्या कहलाएगा, द्रव्यवाचक संज्ञा। तो ये हो गया पहचानने का ट्रिक कि द्रव्यवाचक में द्रव्य याद रखना है। उसी तरीके से समूहवाचक में समूह याद रखना है। अब जिस नाम से समूह ग्रुप का बोध हो उसे कह देंगे हम लोग समूहवाचक संज्ञा। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग एक बार क्विक रिवीजन करते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी भी विशेष यानी कि खास नाम को कहते हैं। अब वो चाहे किसी भी चीज़ का खास नाम क्यों ना हो, जगह का भी हो सकता है, इंसान का भी हो सकता है, किसी भी भाव का नाम भी हो सकता है। दूसरा है जातिवाचक संज्ञा, नाम ही में है जाति, जाति से याद रखना है कि वह एक साधारण नाम जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा हो, ठीक है। भाववाचक संज्ञा याद रखना है अनुभव, यानी कि जिसको हम लोग सिर्फ अनुभव कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, ना तो उसको देख सकते हैं और ना ही छू सकते हैं, उसे कहते हैं हम लोग भाववाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा नाम ही में है द्रव्य, द्रव यानी कि किसी भी पदार्थ की अवस्था का नाम क्या कहलाएगा, द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाएगा। उसी तरीके से है समूहवाचक, इसके नाम में भी है समूह, यानी कि वह नाम जिससे समूह ग्रुप का बोध हो उसे कहते हैं हम लोग समूहवाचक संज्ञा। बस कंप्लीट। आई होप आप लोग को संज्ञा का ये जो पांचों प्रकार है वो आप लोग के माइंड में फिट हो गया होगा, ठीक है। सोचिए आप लोग आज के इस वीडियो को कंप्लीट देखें और संज्ञा के पांचों प्रकार को आप लोग को याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। आप लोग वीडियो को देखते ही देखते संज्ञा के पांचों प्रकारों को याद कर लिए होंगे। ये पांचों प्रकार आप लोग के माइंड में फिट हो गया होगा, ठीक है।
आप लोग को समझ में आया कि नहीं, आज का ये वीडियो एकदम ज़बरदस्त था कि नहीं, और ट्रिक आप लोग को अच्छा लगा कि नहीं, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें इसी बात पर, और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो दबा कर शेयर कर दें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और हाँ, यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, खुशी खुशी लीजिए स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया होगा। चैनल पर नए नए आए हैं तो मैं आप सभी लोगों से बार बार कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, बहुत जल्द इसका अगला वीडियो अपलोड होगा। बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, hindi_grammar स्टार्ट हुआ है तो इसका एंड भी ज़रूर होगा। hindi_grammar के सभी टॉपिक को कवर कराए जाएंगे और साथ में तो उर्दू ग्रामर चल ही रहा है। सिलेबस आप लोगों का समय से पहले ख़त्म होने वाला है, बहुत जल्द लाइव क्लास भी स्टार्ट होने वाला है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, तो आप लोग बिल्कुल मोटिवेटेड रहिए, एक्साइटेड रहिए। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।